Hello dear students, myself Rajnesh Kumar. बच्चों आज हम क्लास नाइन्थ का मैथमेटिक्स का जो चैप्टर नंबर थ्री है Coordinate Geometry, ये हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। और ये वाला जो वीडियो है ये इस चैप्टर के बेसिक्स के साथ डील करेगा और सिंपल सा छोटा सा ही चैप्टर है, तो ये पार्ट वन है, आई थिंक तीन चार पार्ट में खत्म हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। चैप्टर है Coordinate Geometry. ओके बच्चों, तो स्टार्टिंग में मैं कुछ बेसिक्स बताऊंगा, तो गौर से सुनेंगे बेसिक्स क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले जो चैप्टर का नाम है Coordinate Geometry में शब्द है कोऑर्डिनेट, इसका मतलब क्या होता है बच्चों, कोऑर्डिनेट्स का मतलब क्या होता है, तो वो देखेंगे सबसे पहले। So what do you mean by coordinates, ठीक। चलिए कोऑर्डिनेट्स बच्चों, मान लीजिए हमारे पास एक समतल फ्लैट प्लेन सरफेस है, प्लेन है, ठीक है, सतह, और उस प्लेन सतह पे मैंने सपोज आपको ये जो स्क्रीन दिख रहा है इसी पे सपोज मैंने कहीं पे भी एक पॉइंट मार्क कर दिया, सपोज पॉइंट ए है सपोज, ठीक है ना। तो इस पॉइंट की लोकेशन कैसे बताएंगे हम? अगर मैं आपसे पूछूं कि मैंने कहीं पे यहाँ पॉइंट ए लगा दिया सपोज, तो पॉइंट ए जो है वो कहां पर है? आप बोलोगे स्क्रीन पे। स्क्रीन पे कहां पे? बिना उंगली से छुए बताना है अपने को। तो उसका कोई सिस्टम होना चाहिए, किसी भी फ्लैट सतह के ऊपर स्थित कोई भी जो बिंदु है उसका लोकेशन कैसे पता करेंगे हम? तो इसको समझाने के लिए बच्चों एक फ्रेंच फिलोसोफर कम मैथमेटिशियन, नाम है बच्चों रीन डेस्कार्टेस, और इन्होंने सबसे पहले जो है तरीका दिया था किसी भी बिंदु को किसी समतल में फ्लैट सरफेस पे शो करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए क्या सिस्टम यूज करते हैं। तो बच्चों ये सिस्टम हमारा बहुत पुराना सिस्टम है वैसे तो, इसी को हल्का सा डेवलप करके मॉडिफाई कर दिया। जैसे कि आज हम धरती पे मैप्स वगैरह में कोई लोकेशन अगर हम फाइंड आउट करते हैं तो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का हम सहारा लेते हैं। लॉन्गिट्यूड क्या होता है बच्चों हमारे, जो वर्टिकल लाइंस होती हैं नॉर्थ पोल से साउथ पोल की ओर जाती है, और लैटिट्यूड्स क्या होते हैं, जो कंप्लीट सर्कल्स होते हैं which run on either sides of the equator. समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो ये लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड की मदद से बच्चों ये पूरा ग्रिड बना हुआ है हमारे ग्लोब के ऊपर, और इसकी मदद से हम किसी भी स्थान का, किसी भी जगह का हम लोकेशन के कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं। समझ में आ गया? तो वहां पे दो वैल्यूज होती हैं, लॉन्गिट्यूड की एक वैल्यू होती है, एक लैटिट्यूड की। बिल्कुल सेम तरीके से किसी फ्लैट सरफेस पे हम इसी प्रकार का एक ग्रिड बना करके हम क्या है, एक तो हॉरिजॉन्टल रोज बना सकते हैं, वर्टिकल कॉलम्स बना सकते हैं, और इनके आधार पे हम क्या है स्पेसिफिक नंबर्स के माध्यम से किसी बिंदु की लोकेशन ज्ञात कर सकते हैं, लोकेशन पता लगा सकते हैं। तो ऐसे एक जोड़े नंबर का सेट, अ सेट ऑफ नंबर्स, मतलब सेट होता है pair, a set of numbers used to specify the location of a point in a plane. एक समतल में, एक फ्लैट सरफेस पे समतल में किसी बिंदु की लोकेशन को, स्थिति को निर्धारित करने के लिए जो एक जोड़ा नंबर्स यूज किए जाते हैं उस पेयर ऑफ नंबर्स को ही हम कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में तीन नंबर्स होते हैं। फिलहाल यहाँ पे प्लेनर ज्योमेट्री की बात हो रही है, so we will be using only a set, a pair of numbers. तो इनको बोलते हैं बच्चों कोऑर्डिनेट्स। तो ब्रैकेट में लिखे जाते हैं, कॉमा से सेपरेट किए जाते हैं, ठीक है। और जो गोल वाला छोटा ब्रैकेट होता है उसको पैरेंथेसिस बोलते हैं, ठीक है। तो they are always written, um, in brackets and, uh, पहले हम क्या है, uh, एक नंबर लिखेंगे कॉमा, फिर हम दूसरा नंबर लिखेंगे। तो देखेंगे बाद में इन दोनों नंबर्स का क्या मतलब होता है। चलिए उसके बाद कोऑर्डिनेट एक्सिस, कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो ये जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं इसको बताने के लिए हमको एक जोड़ा परपेंडिकुलर लाइंस जो कि आपस में एक दूसरे के क्या होती है, परपेंडिकुलर होती हैं, उनको यूज करते हैं। तो किसी भी एक फ्लैट सरफेस पे मैं अगर एक पेयर ऑफ लाइंस बना दूं जो आपस में क्या हो, परपेंडिकुलर और एक दूसरे को काट के जाती हूँ, तो इस प्रकार की परपेंडिकुलर लाइंस का जो पेयर है उसको बच्चों एक्सिस बोलते हैं, कोऑर्डिनेट एक्सिस। अब यहाँ स्पेलिंग पे गौर करना, A X E S, axis, ये प्लूरल शब्द है और सिंगुलर इसी का होता है A X I S, axis. तो याद रखेंगे अगर मैं ए एक्स ई एस लिख रहा हूं तो ये प्लूरल है, I S लिख रहा हूं तो वो सिंगुलर है। So what are coordinate axis? तो कोऑर्डिनेट एक्सिस से प्लूरल हो गया। A pair of mutually perpendicular lines, mutually perpendicular मतलब एक तो ऐसी वर्टिकल लाइन है और एक ऐसी पसरी हुई हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो ऐसी एक लाइंस का जोड़ा जो कि आपस में परपेंडिकुलर है, ड्रॉन इन ए प्लेन जो कि एक समतल पे बनाया गया है, dividing it into four equal parts, और ये पूरे समतल को, फ्लैट सरफेस को चार बराबर भागों में बांटता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट एक्सिस बोलते हैं। अब जो वर्टिकल लाइन होती है, खड़ी वाली जो लाइन होती है, उसको नॉर्मली हम वाई एक्सिस बोलते हैं, और जो पसरी हुई हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उसको हम नॉर्मली क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस बोलते हैं। तो अगले हमारे दो डेफिनेशंस यही हैं। तो थर्ड पॉइंट क्या बताओ, एक्स एक्सिस क्या होता है, X axis, the horizontal axis is called the X axis. जो पसरी हुई लाइन है, लेटी हुई लाइन है, उसको हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल एक्सिस या फिर एक्स एक्सिस। इसी प्रकार से जो वर्टिकल वाली लाइन होती है, जैसे आपको ये दिख रही है पार्टीशन, ठीक है, वर्टिकल जो लाइन होती है उसको हम वर्टिकल एक्सिस या फिर हम वाई एक्सिस भी कहते हैं। क्लियर है? तो हॉरिजॉन्टल वाला एक्स हो गया और वर्टिकल वाला हो गया वाई एक्सिस। क्लियर है? और ये दोनों के दोनों एक्सिस बच्चों जिस बिंदु पर इंटरसेक्ट करते हैं, मिलते हैं, क्रॉस करते हैं, वो बिंदु कहलाता है ओरिजिन। अच्छा, ओरिजिन का वैसे हिंदी में मीनिंग होता है उत्पत्ति। तो ओरिजिन वो बिंदु जहां से चारों दिशाओं में ऊपर नीचे लेफ्ट राइट नंबर्स लिखना स्टार्ट होंगे। समझ में आ गया? तो ओरिजिन से नंबर स्टार्ट होते हैं। अभी मान लीजिए हमारी एक्सिस है, है ना, एक तो ये वर्टिकल एक्सिस है और एक मान लीजिए हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, और ये दोनों के दोनों एक्सिस आपस में क्या है, कहीं ना कहीं कटेंगे। फॉर एग्जांपल आपको मैं छोटे से डायग्राम की मदद से समझा देता हूँ यहीं पे, फिर वापस आगे अगले स्लाइड पे पूरा डायग्राम बना देंगे। तो मान लीजिए ये आपका है, थोड़ा सा ही बनाऊंगा, ज्यादा लंबा नहीं बनाऊंगा मैं, वर्टिकल एक्सिस, ठीक है, थोड़ा लाइन टेढ़ी हो गई है, और ये है सपोज हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ठीक है। तो वर्टिकल वाला जो होता है वो होता है कौन सा, वाई एक्सिस और हॉरिजॉन्टल वाला कौन सा होता है? एक्स एक्सिस। क्लियर है? चलिए अब ये दोनों कहां मिले? इधर मिले। इसको हम बच्चों ओ से डिनोट कर देते हैं। ये बिंदु कहलाता है ओरिजिन। क्या कहलाता है? ओरिजिन कहलाता है। अब बच्चों ओरिजिन पे ये जो हमारा एक्सिस है और ये एक्सिस जो होते हैं बच्चों लाइन होती है, कभी खत्म नहीं होती, दोनों तरफ चलती जा रही है। तो अभी ये जो एक्स एक्सिस है इसमें जो राइट साइड में जो नंबर्स लिखे जाएंगे जीरो से स्टार्ट होकर के, वो हमारे होंगे पॉजिटिव, ठीक है। इस तरफ लेफ्ट साइड में नेगेटिव। तो ये हमारा बिल्कुल नंबर लाइन की तरह ही है। वाई एक्सिस में ऊपर की तरफ प्लस और नीचे जमीन के नीचे मतलब below the axis they will be minus. समझ में आ गया बच्चों? ठीक। तो देखो ये वाला वर्टिकल एक्सिस है, इसको वाई एक्सिस बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल एक्सिस इसको एक्स एक्सिस बोलते हैं। Then the point where both the axis intersect each other is known as origin. Origin से चारों दिशाओं में नंबर लिखना चालू होगा। तो इस तरफ क्या, अगर हम एक एक सेंटीमीटर में हम निशान लगा दें तो पहला वाला number plus one, plus two, three, four, five and so on आगे तक। ऊपर भी ऐसी one, two, three, four, five, six onwards. और लेफ्ट में और नीचे माइनस के वही नंबर्स होंगे, तो minus one, minus two, minus three, minus four, इसी प्रकार से नीचे minus one, minus two, minus three, minus four and so on. अब बच्चों ये जो लाइन से कभी खत्म तो होंगी नहीं, भाई वर्टिकल लाइन बहुत आगे तक नीचे तक चलती जाएगी, ये भी चलती जाएगी। तो बच्चों ये जो स्क्रीन का जो पोर्शन आप देख रहे हो इसको चार हिस्सों में बांट दिया इन दोनों लाइनों से। एक हिस्सा हमारा, मैं जो निशान लगा रहा हूं हमारा एक हिस्सा ये वाला हिस्सा है, एक हिस्सा हमारा इधर का जाएगा, एक हिस्सा हमारा इधर का जाएगा और एक हिस्सा हमारा ये हो गया। ये जो चारों के चारों हिस्से हैं जो मैंने चार टिक के निशान लगा दिए, ये चारों पार्ट्स इक्वल पार्ट्स ये कहलाते हैं क्वाड्रेंट। अगला जो हमारा पॉइंट नंबर सिक्स है क्वाड्रेंट। तो क्वाड का मतलब फोर और आंट मतलब हिस्सा, क्वाड्रेंट चौथा हिस्सा। तो बच्चों ये जो हमारा पूरा का पूरा प्लेन है, समतल है, जिसको हम कार्टेशियन प्लेन भी बोलते हैं। कार्टेशियन हम हमने कहां से लिया है? मैंने बताया था रीन डेस्कार्टेस, ये फ्रेंच मैथमेटिशियन का नाम है, तो उन्हीं के सम्मान में हमने नाम ले लिया। कार्टेशियन प्लेन कहते हैं सिस्टम, ये कार्टेशियन सिस्टम कहलाता है, किसी बिंदु को रिप्रेजेंट करने का तरीका प्लेन के ऊपर, ठीक। तो क्वाड्रेंट का मतलब होता है वो चारों हिस्से जो कि एक्स और वाई एक्सिस के ड्रॉ करने के बाद में प्लेन के हो जाते हैं चार बराबर parts. Each equal part is known as quadrant. Hindi में बच्चों इसी को बोलते हैं चतुर्थांश। अगर हम इसकी संधि कर दें, चतुर्थ प्लस अंश, चतुर्थ मतलब चौथा, अंश मतलब होता है पार्ट, हिस्सा, तो चौथा हिस्सा, तो एक चौथा ही हो गया ये एक पार्ट। अब बच्चों ये जो है ना, जहां पे दोनों तरफ प्लस प्लस की वैल्यूज है, है ना, ये वाला क्वाड्रेंट हमारा बच्चों बाय डिफॉल्ट कहलाता है फर्स्ट क्वाड्रेंट। रोमन में लिख रहा हूं मैं, this is known as first quadrant. आगे मैं डायग्राम बता दूंगा। फिर अब हमको पता है क्या, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे घूम के आना ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। इसके बाद इस तरफ आ जाओ, ये हमारा बच्चों कहलाएगा सेकंड क्वाड्रेंट। समझ में आ गया?
This one is known as second quadrant. तो सेकंड क्वाड्रेंट में इधर प्लस है ऊपर वाई की तरफ, इधर है माइनस की वैल्यूज आएंगी। फिर ये वाला जो है नीचे क्वाड्रेंट, ये बच्चों है कौन सा वाला, थर्ड क्वाड्रेंट, ठीक है। ये आपने शायद आई थिंक सेवंथ में पता नहीं पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी सीख लेंगे हम, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, सेवंथ या एट्थ में पढ़ा है शायद, और ये हमारा हो जाएगा बच्चों फोर्थ क्वाड्रेंट, क्लियर। तो इस प्रकार से हमने क्या है, ये चारों के चारों क्वाड्रेंट बना लिए, क्लियर है। तो यही बेसिक चीजें यहां बताई गई हैं, ठीक है। अब तो क्वाड्रेंट समझ में आ गया, द फोर इक्वल पार्ट्स, चार बराबर हिस्से, into which a plane is divided by the x and y axis. वो चार बराबर हिस्से जिसमें कि एक समतल फ्लैट सरफेस प्लेन विभाजित हो जाता है, किसके द्वारा, एक्स और वाई एक्सिस के द्वारा। ये हमारे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ठीक। चलिए उसके बाद मैं ये सारी चीजें मिटा देता हूं। ओके चलिए, तो अभी हम कहाँ पे हैं, पॉइंट नंबर सिक्स समझ में आ गया, वन से लेकर पॉइंट नंबर सिक्स तक मैंने सारे समझा दिए हैं। एक बार फिर ब्रीफ में देख लेते हैं। कोऑर्डिनेट, किसी बिंदु की लोकेशन बताने के लिए एक जोड़ी वैल्यूज, उसके बाद कोऑर्डिनेट एक्सिस, एक्स और वाई एक्सिस जो कि आपस में दो लाइंस हैं एक दूसरे के परपेंडिकुलर, जिस बिंदु पे इंटरसेक्ट करती हैं उसको बोलते हैं origin. Vertical axis is known as y axis, horizontal axis is known as x axis. समझ में आ गया। क्वाड्रेंट, वो चार हिस्से जिसमें कि ये दोनों एक्स और वाई एक्सिस प्लेन को डिवाइड करते हैं, चार इक्वल पार्ट्स, क्वाड्रेंट्स, हिंदी में चतुर्थांश। चलिए आगे देखते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है बच्चों और वाई कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू, समझ में आ गया। तो ये वो न्यूमेरिकल वैल्यू है जो कि एक्स एक्सिस के अलोंग हम पढ़ते हैं, और किसी भी बिंदु का एक्स कोऑर्डिनेट जो होता है वो, वो जो है उस बिंदु से, किसी भी बिंदु का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो वैल्यू जो है वो वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देता है। क्या देता है? वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी। अभी मैं डायग्राम में समझा दूंगा। So what is x coordinate? इसी को हम बच्चों एबसाइसा बोलते हैं। देखो ए बी, फिर साइंस का एस सी आई, फिर एक सोशल स्टडीज एस एस और ए, याद रखना ए से शुरू ए से खत्म, और बीच में B for biology, S for science, फिर एस एस, और समझ में आएगा तीन सब्जेक्ट्स हैं, बायोलॉजी, साइंस और एस एस, याद रहेगा तो, और ए और ए लास्ट में, तो इस प्रकार से स्पेलिंग याद रख सकते हैं, एबसाइसा। ओके, सो एक्स कोऑर्डिनेट को हम एबसाइसा बोलते हैं और वाई कोऑर्डिनेट को हम बोलते हैं ऑर्डिनेट। तो बच्चों दोनों न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं जो किसी बिंदु की लोकेशन बताने वाली है। तो एक्स कोऑर्डिनेट होता है जो एक्स एक्सिस के अलोंग जो वैल्यू हम देखते हैं, और नॉर्मली एक्स कोऑर्डिनेट जो होता है वो वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देता है किसी बिंदु की। तो ध्यान देना जो कोऑर्डिनेट है वो उल्टे एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देगा। So what is x coordinate? It is the perpendicular distance of any point from the y axis. X coordinate जो होता है वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देता है और वाई कोऑर्डिनेट जो होता है वो एक्स एक्सिस से देता है। समझ में आ गया? तो इसको पढ़ेंगे, देखो वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, it is the perpendicular distance of any point from the x axis. समझ में आ गया? अभी देखो इसको एक्स कोऑर्डिनेट क्यों बोला, क्योंकि ये एक्स एक्सिस के अलोंग नपता है, ये वैल्यू एक्स एक्सिस पे पाई जाती है। So it is the perpendicular distance of any point from y axis and is measured along the x axis. लेकिन नापा इसको एक्स एक्सिस पे जाता है, वैल्यू एक्स एक्सिस पे लिखी है, दूरी वाई एक्सिस से देगा ये, ठीक है। In other words it is the value corresponding to a point on the x axis. किसी भी बिंदु के सिधाई में एक्स एक्सिस पे जो भी वैल्यू लिखी है वही उस बिंदु का एक्स कोऑर्डिनेट अथवा एब्साइसा होता है। इसी प्रकार से वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, it is the perpendicular distance of any point from the x axis and is measured along y axis. X axis से परपेंडिकुलर दूरी है ये, वाई एक्सिस के अलोंग नपती है, इसलिए वाई कोऑर्डिनेट बोलते हैं। शॉर्ट में इसको हम ऑर्डिनेट भी कहते हैं, जैसे उसका नाम एब्साइसा है, इसका ऑर्डिनेट है, तो बच्चों को हटा देना यहाँ से, तो वाई कोऑर्डिनेट को हम ऑर्डिनेट भी बोलते हैं। क्लियर है? अब क्या, in other words it is the value corresponding to a point on the y axis. ये वाई एक्सिस पे जो है किसी भी बिंदु की सिधाई में आने वाली वैल्यू है। क्लियर है? तो इन दोनों को हम बच्चों ब्रैकेट में लिखते हैं। तो आगे देखो अगला क्या है, वे ऑफ राइटिंग कोऑर्डिनेट्स। तो जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनको लिखने का क्या तरीका है, coordinates of a point are written in parenthesis. बच्चों पैरेंथेसिस में स्पेलिंग देखो, पेरेंट की लिखना, फिर ही और फिर सिस, समझ में आ गया? तो कोऑर्डिनेट जो होते हैं किसी बिंदु के, they are written in parenthesis. Parenthesis क्या होता है बच्चों, ये जो गोल वाला ब्रैकेट होता है ना, जैसे ये मैंने ऑर्डिनेट लिखा हुआ है अगल बगल में, गोल ब्रैकेट्स को हम पैरेंथेसिस बोलते हैं। समझ में आ गया? इसको ऐसे सर्कुलर ब्रैकेट नहीं कहा जाता, इसको पैरेंथेसिस कहा जाता है। और जो ऐसे सीधी लाइन से बनता है उसको स्क्वायर ब्रैकेट कहा जाता है। समझ में आ गया क्या नहीं क्या? और एक और है कर्ली ब्रैकेट, तो गोल वाले को हम पैरेंथेसिस बोलते हैं। क्लियर है? So coordinates of a point are always written in parenthesis, मतलब स्क्वायर गोल वाले ब्रैकेट में ही लिखा जाता है। फर्स्ट एक्स कोऑर्डिनेट, पहले एक्स कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा एंड देन वाई कोऑर्डिनेट, उसके बाद हमेशा वाई लिखा जाएगा, सेपरेटेड बाय कॉमा, और बीच में कॉमा लगाना आवश्यक है। समझ में आ गया? उल्टा कभी नहीं लिखेंगे, पहले वाई और फिर एक्स नहीं चलेगा बिल्कुल। समझ में आ गया? First you write the x coordinate, then you write the y coordinate and put a comma between the two values. Clear है? क्योंकि एबीसीडी में एक्स पहले आता है, वाई बाद में आता है, तो एक्स पहले वाई बाद में। क्लियर है? तो ये है तरीका कोऑर्डिनेट्स को लिखने का। अभी जो चीजें भी मैंने बताई ना बच्चों, इसको, ये तो वर्बल है डिस्क्रिप्शन, अभी एक डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं, बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा। फिर मैं वापस लौट के स्लाइड पे आऊंगा, तो तब तक ये डायग्राम देखते हैं। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे, ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल एक्सिस है इसको मैंने लेबल कर दिया एक्स एक्सिस, देन उसके बाद ये जो वर्टिकल एक्सिस है इसको मैंने रिप्रेजेंट कर दिया वाई एक्सिस से। ठीक है, तो ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। क्लियर? अब ये दोनों के दोनों एक्सिस कहाँ कट रहे हैं बच्चों बताओ? इधर कट रहे हैं, पॉइंट ओ पर कट रहे हैं, तो पॉइंट ओ हमारा हो गया ओरिजिन, इसी को बोलते हैं ओरिजिन। अब यहीं से नंबरिंग स्टार्ट होगी। तो देखो ओ से एक्स एक्सिस में राइट साइड में चलेंगे तो प्लस की वैल्यूज आएंगी, मैंने प्लस लिखा। लेफ्ट में चलेंगे तो माइनस की वैल्यूज, फिर ओ से वाई के अलोंग ऊपर चलेंगे तो पॉजिटिव वैल्यूज, नीचे आएंगे तो नेगेटिव वैल्यू। समझ में आ गया? तो ये तो हो गए डायरेक्शंस। अब ये जो चारों हमारे, ये जो दोनों एक्सेस हैं, इन्होंने इस पूरे कार्टेशियन प्लेन को, फ्लैट सरफेस को, ये ये कार्टेशियन प्लेन है, फ्लैट सरफेस को बोलते हैं कार्टेशियन प्लेन। कार्टेशियन शब्द कहां से है? मैंने बताया था रेन डिस्कार्टिस जो पर्सन है फ्रेंच मैथमेटिशियन, उसके नाम से लिया कार्टेशियन, उसी के सम्मान में। तो जो चारों बराबर हिस्से हैं जो कि इस कार्टेशियन प्लेन के हो गए इन दो एक्सिस के द्वारा, इनको क्वाड्रेंट कहा जाता है। तो बाय डिफॉल्ट ये जो प्लस प्लस वाले जो दो लाइंस हैं इनके बीच का क्वाड्रेंट फर्स्ट क्वाड्रेंट है। और फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आ जाएंगे, घड़ी की सुई के उल्टी दिशा में ऐसे घूम के आना है, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट, ये हमारा third quadrant and this one is the fourth quadrant. तो ये थे the four equal parts in which the plane is divided by the two axis, that is x and y axis. Origin समझ में आ गया, सबको समझ में आ गया। अब बच्चों लास्ट चीज जो हमने अभी देखी थी क्या, कि किसी भी बिंदु के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब वाई कोऑर्डिनेट का मतलब क्या है। तो एक काम करते हैं, मैंने यहाँ पे ओरिजिन है ओ, ओ से मैं यहाँ पे अगर नंबर लिखना चालू करूँ राइट साइड में, तो सपोज यहाँ पे आता है वन, तो थोड़ी दूर पे आएगा टू, सपोज आएगा थ्री, और सपोज यहाँ पे आता है फोर, तो मैंने यहाँ फोर लिख दिया। मैं सारे नंबर नहीं लिख रहा हूँ, सिर्फ प्लस का फोर है। इसी प्रकार से ऊपर प्लस के नंबर चलेंगे, तो सपोज यहाँ आता है जीरो, फिर इस जगह पे आएगा वन, फिर एक यहाँ टू मैंने लिख दिया, एक थ्री लिख दिया, आगे बढ़ सकता है number four five six and one. अच्छा इस तरफ हम चलें तो माइनस के नंबर आएंगे, चलिए यहाँ पे हम लिख देंगे माइनस वन, फिर यहाँ आ जाएगा थोड़ा सा माइनस टू, फिर माइनस थ्री, फिर माइनस फोर एंड फिर एक आ गया माइनस फाइव। तो मैंने एक एक नंबर शो किया, क्लियर है। तो कुछ नंबर जो मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं आपको बताने के लिए how to write the coordinates. अब सपोज हमने एक बिंदु ले लिया ए, ये रहा, इस जगह पे तो कोई बिंदु है, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो बिंदु आया, अब मैंने पॉइंट ए लिख दिया। अब इसके कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखे जाते हैं, तो इसके आगे लगाएंगे ब्रैकेट और ब्रैकेट में दोनों वैल्यूज लिख दिया। तो पहला वैल्यू होता है एक्स कोऑर्डिनेट, देखो स्मॉल एक्स लिखा है मैंने, एक्स कोऑर्डिनेट। एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब होता है the value corresponding to a point on the x axis. तो यहां से बिल्कुल सीधा ही में परपेंडिकुलर सीधे आ जाएंगे एक्स एक्सिस पे, ये एक्स एक्सिस। तो कहां आया, फोर आया, तो पहली वैल्यू फोर हो गई। ये हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है जो कि एक्स एक्सिस पे मिलेगी value along the x axis, समझ में आ गया। और दूसरा फिर वाई एक्सिस। अब मुझे बताओ ये जो हमने एक्स कोऑर्डिनेट लिखा, ये एक्स एक्सिस पे फोर वैल्यू, तो मैंने फोर लिख दिया। अब मैंने बताया था कि किसी बिंदु का एक्स कोऑर्डिनेट हमको परपेंडिकुलर दूरी देता है वाई एक्सिस से। अब मुझे बताओ कि ये जो बिंदु है ये इतना दूर है, देखो डॉटेड लाइन ऊपर इतना दूर है वाई एक्सिस से, वाई एक्सिस तो भाई ये खड़ा वाला है ना, तो इस वाई एक्सिस से ये इतना दूर है, और ये दूरी कितनी है बच्चों, फोर है। देखो यहां से देखो ये जीरो था, जीरो से लेकर यहाँ कितना आगे बढ़ गया, फोर बढ़ गया ना आगे, तो ये भी तो उतना ही है, फोर ही तो हो गया। तो इसका मतलब जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देता है, समझ में आ गया। चलिए अब इस बिंदु ए की कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू बताओ जो कि वाई एक्सिस पे है, तो यहां से सीधाई में चलेंगे तो वाई एक्सिस पे हम टकराते हैं थ्री पे, तो जो वाई कोऑर्डिनेट है जो कि हमने वाई एक्सिस के अलोंग देखा वो आ गया थ्री। अब ये वाई कोऑर्डिनेट जो होता है या ऑर्डिनेट, ये एक्स एक्सिस से परपेंडिकुलर दूरी देता है। तो ये जो थ्री है बताओ ये कितना दूर है, ये जीरो से लेकर के यहां तक की दूरी थ्री है। तो अगर ये थ्री है तो ये भी तो थ्री हो गया। तो मुझे बताओ ये जो दूरी है बिंदु ए की, ये एक्स एक्सिस से दूरी हो गई, एक्स एक्सिस ये रहा ना नीचे, तो इससे ये कितना ऊपर है, थ्री ऊपर है। तो समझ में आ गया। तो ध्यान देना, X coordinate gives the perpendicular distance from y axis, y coordinate gives the perpendicular distance from the x axis. ये दोनों जो जोड़े में हम वैल्यूज लिखते हैं इसको बच्चों इस बिंदु ए के कोऑर्डिनेट्स कहा जाता है। फर्स्ट कोऑर्डिनेट एक्स कोऑर्डिनेट जिसको एब्साइसा भी कहते हैं, वाई कोऑर्डिनेट जिसको ऑर्डिनेट भी बोलते हैं। तो कई बार मान लो ऐसे पॉइंट आपको लिखा आ गया और बोलेंगे कि भाई बताओ पॉइंट ए का एब्साइसा क्या है, तो हम बोलेंगे फोर है। पॉइंट ए का ऑर्डिनेट बता दो तो थ्री है। समझ में आ गया। चलिए अब ऐसे एक पॉइंट मैंने यहां ले लिया सेकंड क्वाड्रेंट में। हमेशा बच्चों एक्स पहले वाई बाद में, समझ में आ गया। चलिए तो अभी हमने यहाँ पॉइंट बी ले लिया ये वाला। अब मुझे बताओ पॉइंट बी में सबसे पहले एक्स कोऑर्डिनेट ढूंढना है, तो यहाँ से बिल्कुल नीचे एक्स एक्सिस पे आ जाएंगे सीधाई में। तो सपोज यहाँ पे आया नंबर हमारा, ये सारे नंबर लिखे रहेंगे, बस मैंने एक एक नंबर ले लिया, ज्यादा भीड़ भाड़ ना हो जाए इसलिए। सपोज यहाँ माइनस फाइव आ रहा है तो एक्स कोऑर्डिनेट की जगह मैं लिख दिया माइनस फाइव। फिर यहाँ से हम वाई एक्सिस पे गए, वाई एक्सिस पे हमको पता लगा सामने नंबर क्या लिखा है, सीधाई में टू है, तो यहाँ लिख दिया टू, कॉमा डाल के दोनों के बीच में, तो ये बी के कोऑर्डिनेट्स हो गए। अब बी का जो एक्स कोऑर्डिनेट है दैट इज एब्साइसा, वो माइनस फाइव हो गया, और वाई कोऑर्डिनेट या ऑर्डिनेट जो है वो क्या हो गया, टू हो गया। समझ में आ गया। So this is the way how we write the coordinates of any point, ठीक है कि नहीं क्या। तो ये देखो जैसे मान लो पॉइंट ए है, ये रहा पॉइंट ए। अब इसके कोऑर्डिनेट फोर और थ्री कैसे लिखे, तो फोर क्या है, ये फोर क्या बताओ, फोर है एक्स कोऑर्डिनेट या फिर एब्साइसा। तो फोर को हम बोलते हैं एक्स कोऑर्डिनेट जो कि एक्स एक्सिस पे वैल्यू ली गई, इसी को एब्साइसा भी कहते हैं। और जो थ्री है बच्चों, थ्री बाद वाला जो है वैल्यू वो वाई एक्सिस पे ली गई है वैल्यू, तो वाई कोऑर्डिनेट हो गया। तो जिस एक्सिस पे होता है वही कोऑर्डिनेट, या इसी को हम ऑर्डिनेट भी बोलते हैं। इसी प्रकार से जो पॉइंट बी है, पॉइंट बी में देखो माइनस फाइव वैल्यू जो एक्स एक्सिस पे है तो ये एक्स कोऑर्डिनेट है, या फिर इसी को एब्साइसा बोलेंगे। और जो टू है, टू वो वाई एक्सिस के कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू है, तो इसको हम वाई कोऑर्डिनेट या फिर ऑर्डिनेट सिंपली कह सकते हैं। और बच्चों जो ओरिजिन है ना, ओरिजिन उसके कोऑर्डिनेट जीरो जीरो होते हैं, मतलब एक्स पे भी वैल्यू इसकी जीरो है और वाई पे भी इसके वैल्यू क्या है, जीरो। तो हमेशा ध्यान रखेंगे बच्चों, coordinates of the origin O, ये ओ है और ये जीरो जीरो है, तो they are always zero comma zero. Clear है। तो ये था बच्चों हमारा बेसिक्स। आई होप पीछे वाला जो भी मैंने डेफिनेशंस वगैरह बताई आपको सारी की सारी समझ में आ गई होंगी। चलिए आगे चलते हैं। एक छोटा सा ये डिस्क्रिप्शन है, कार्टेशियन सिस्टम नाम कहां से आया, ठीक है, थोड़ा सा ये जीवनी जैसी समझ लीजिए, ठीक है। द कार्टेशियन सिस्टम मतलब क्या होता है, द मेथड ऑफ, इस सिस्टम का मतलब क्या है, the method of describing the position of a point in a plane. किसी समतल में, प्लेन में किसी बिंदु की लोकेशन, पोजीशन डिस्क्राइब करने का जो मेथड है सबसे पहले डेवलप किया था, it was first developed by French philosopher and mathematician Rene Descartes, ठीक है। फिलोसोफर होता है बच्चों दार्शनिक, और मैथमेटिशियन होता है मैथमेटिशियन, ठीक है। सो गणितज्ञ, तो मैथमेटिशियन कौन, रीन डिस्कार्टेस। इन्होंने सर्वप्रथम जो है ये किसी बिंदु की लोकेशन को प्लेन में बताने का तरीका खोजा था।
His method was a development of the older idea of longitudes and latitudes. और वही जो पुराना मैप्स वगैरह पे किसी स्थान की लोकेशन बताने के लिए हम मेथड यूज करते थे ना, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का, देशांतर और अक्षांश जो होते हैं किसी स्थान के, बस वही यूज किए इन्होंने, ठीक है कि नहीं क्या, उसको थोड़ा सा डेवलप कर दिया, मॉडिफाई कर दिया। And hence in his honour, उनके सम्मान में the system is known as Cartesian system. तो इनके नाम से देखो कार्ट लास्ट में, तो कार्टेशियन सिस्टम इनके नाम से आया है, ठीक है। और ये जो फ्रेंच भाषा में जो वॉवल्स होते हैं ना, ई ई, इनके ऊपर वो छोटा सा हलंत लगा, जैसे हमारे हिंदी और संस्कृत में बहुत संस्कृत भाषा में अलंकार, हलन, हलंत वगैरह बहुत ज्यादा लगाते हैं, तो थोड़ा सा ये डॉट से है ई के ऊपर, ठीक है। चलिए एक एग्जांपल समझ लेते हैं बच्चों। ये एग्जांपल मैं बताने जा रहा हूँ किस प्रकार से किसी चीज की, आप ऑब्जेक्ट की, बिंदु की पोजीशन बताएंगे प्लेन पे, समझ में आ गया। तो ये क्वेश्चन बच्चों आपकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज है उसका पहला क्वेश्चन भी है, समझ में आ गया। तो मैंने डायरेक्ट इसको एग्जाम्पल के रूप में ले लिया है ताकि इस मेथड को ढंग से समझा जा सके, तो आगे हमको एक्सरसाइज में इसको करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो फर्स्ट एक्सरसाइज में आपके दो ही क्वेश्चन है और दो में से एक ही है, तो उसको मैंने यहीं पे पूरा एक्सप्लेन कर दिया। How will you describe the position of a table lamp on your study table to another person. मान लीजिए कोई दूसरा पर्सन है, वो आपसे पूछता है कि भाई क्या आप, आपके पास स्टडी टेबल है? बिल्कुल है। क्या स्टडी टेबल पर लैंप है? लैंप भी है, टेबल लैंप भी है, ठीक है। अब वो पूछे कि भैया स्टडी टेबल पे टेबल लैंप की लोकेशन क्या है, एग्जैक्ट पिन पॉइंट कैसे बताएंगे हम, समझ में आ गया। How will we describe the position of table lamp on our study table. तो फर्स्ट चीज ध्यान रखेंगे बच्चों, स्टडी टेबल का जो ऊपर की टॉप सरफेस और फ्लैट सरफेस होती है, प्लेन है वो। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी होगी, the table top is a plane surface. Table का जो ऊपर का भाग है, सतह, वो प्लेन सरफेस होता है, फ्लैट सरफेस होता है, कार्टेशियन प्लेन माना जा सकता है। First divide it into a grid. Grid होता है जाल, grid of horizontal and vertical lines using some scale. कोई स्केल को यूज करके, तो यहाँ बच्चों मैंने एक एक सेंटीमीटर की स्केल ले लिया, ठीक है। तो मैंने एक स्केल के को यूज करके, कोई स्केल अपना करके एक जाल जैसा बना लिया जिसमें कुछ मैंने हॉरिजॉन्टल रोज खींच दिए हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन जिसको रोज कहा गया, तो ये रो है हमारी। तो देखो ये हमारी पहली रो है, नीचे से स्टार्ट किया, ये दूसरी हो गई, ये तीसरी रो हो गई, ये चौथी रो हो गई, जैसे चेस बोर्ड नहीं होता क्या, बस वैसे ही पांचवी, छठी, सातवीं, आठ रोज तो ऐसी हॉरिजॉन्टल रोज ये हो गई। और जो वर्टिकल कॉलम्स हैं वो भी मैंने इस कॉर्नर से स्टार्ट कर दिए, तो रोज भी मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिए, पहली रो, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठ रोज है। और वर्टिकल कॉलम मैंने दस दिखा दिए, वन टू थ्री फोर, इस प्रकार से दस तक है, ठीक है। तो ये जो लाइन है पसरी हुई, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया। और हर एक बॉक्स एक सेंटीमीटर की दूरी वन रिप्रेजेंट कर रहा है लोकेशन, ठीक है। तो ये रोज हैं और ये कॉलम, कॉलम ये वाले वर्टिकल एक दो तीन ऐसे दस है लाइन है और हॉरिजॉन्टल वाली आठ है। अब मान लीजिए ये हमारा टेबल का टॉप व्यू है, तो हमारा ऊपर का सतह जो टेबल की उसको हम ग्रिड में डिवाइड कर लेंगे, ऐसा ग्रिड बना लेंगे, ठीक है। तो देखो top view of the study table, study table को ऊपर से देखने से नजारा ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। और मान लीजिए हमारा जो टेबल लैंप वो एल है, एल फॉर लैंप, और सपोज हमारे टेबल पे वो इस जगह पड़ी है टेबल लैंप, कहाँ पड़ी है, एल, ये लैंप है हमारी।
अब हमको किसी को बताना कि टेबल लैंप कहाँ पे है, तो सबसे पहले हम देखो एक्स एक्सिस पे वैल्यू ढूंढेंगे। तो एक्स एक्सिस पे बच्चा मुझे बताओ ये कौन से नंबर में आ रहा है, सात, तो हम लिख सकते हैं सातवें कॉलम में है। कौन से कॉलम में है, सातवें कॉलम में। और फिर वाई एक्सिस के अलोंग देखो ये कौन से नंबर के सामने है, सिक्स के सामने है, तो ये हमारी रो नंबर सिक्स हो गई। तो देखो आ, कैसे लिखेंगे position of lamp, column number है S seven, X X coordinate पहले बताते हैं हॉरिजॉन्टल वाला है ना, तो कॉलम नंबर क्या है, सात है, तो मैंने लिखा है कॉलम नंबर सेवन। तो इस कॉलम नंबर सेवन को हम एक्स कोऑर्डिनेट के द्वारा रिप्रेजेंट करेंगे, इसको एब्साइसा कहेंगे। तो हमने लिखा है रिप्रेजेंटेड बाय एक्स कोऑर्डिनेट, जो कि कितना आ जाएगा सेवन। इसी प्रकार से मुझे बताओ इस लैंप का जो रो है वो कौन से नंबर है, रो नंबर, तो रो होता है हॉरिजॉन्टल वाला लाइन, तो यहाँ से चालू करें वन टू थ्री फोर, तो छठी लाइन में आ रहा है, तो रो नंबर कौन सा हो गया सिक्स, तो ये जो रो है ये वाई कोऑर्डिनेट हो गया, it will be represented by Y coordinate. तो रिप्रेजेंटेड बाय वाई कोऑर्डिनेट, जो रो का नंबर है वो वाई कोऑर्डिनेट शो कर रहा है सिक्स। तो बच्चों अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था किसी बिंदु के कोऑर्डिनेट कैसे लिखते हैं। सबसे पहले पॉइंट का नाम एल, आगे ब्रैकेट लगाएंगे, पहले एक्स कोऑर्डिनेट और फिर वाई कोऑर्डिनेट। तो हमने देखो एक्स कोऑर्डिनेट क्या लिया हुआ है यहाँ सेवन, वाई कोऑर्डिनेट लिया हुआ है सिक्स, तो सेवन कॉमा सिक्स। तो इस प्रकार से हम क्या है उसकी पोजीशन बता सकते हैं, that the position of the lamp on my study table is seven comma six, seven six. तो ये उसकी लोकेशन हो गई, समझ में आ गया। तो इसी प्रकार से हम बच्चों किसी भी बिंदु की लोकेशन पता लगा सकते हैं किसी भी कार्टेशियन प्लेन के ऊपर। तो बच्चों ये था इस चैप्टर के बेसिक्स, और इससे ज्यादा बेसिक्स है भी नहीं है, ठीक है। आपके दो अगले दो या तीन वीडियो सेशन में चैप्टर ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको सबको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा। इसको पूरा एंड तक देख के समझ करके ये बेसिक्स आप एक बार नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम जो एक्सरसाइज 3.1 का एक बचा हुआ क्वेश्चन वो करेंगे और 3.2 कंप्लीट ही उसको सॉल्व कर लेंगे। वहां देखेंगे हम कि किसी भी कार्टेशियन प्लेन में अगर कोई पॉइंट्स प्लॉट किए गए तो उनके कोऑर्डिनेट कैसे लिखने हैं, और अगर कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं तो how to plot the points. ये दो प्रकार के क्वेश्चन नॉर्मली आपके आते हैं। समझ में आ गया कि ऑलरेडी पॉइंट वहां पे है तो how to find out the coordinates, and यदि कोऑर्डिनेट दे दिया जाए then how to plot those points on the coordinate. और फिर कोऑर्डिनेट देने के बाद में एक और प्रकार का क्वेश्चन आता है जिसमें कि पूछ लेते हैं कि कोई भी हमको पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे दिए और पूछेंगे भाई इसमें बताओ कि एब्साइसा कौन सा है, ऑर्डिनेट कौन सा है, ये चीजें पूछ लेते हैं, ठीक है। ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स क्या होता है, ये चीजें पूछ लेते हैं, ठीक। तो इस प्रकार के छोटे मोटे क्वेश्चन से बहुत मुश्किल नहीं है, आपको अगर ये बेसिक समझ में आ गए तो वो बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। सो आज के वीडियो के लिए इतना ही। So will meet in the next video, till then good bye and thanks for watching.